TVS Electronics ने डिविडेंड के लिए तय किया रिकॉर्ड डेट, तीन सालों में 444 परसेंट रिटर्न दे चुका है शेयर। TVS Electronics ने पिछले छह महीने में अपने निवेशकों को 28 फीसदी का रिटर्न दिया है। इस साल अब तक कंपनी के शेयर 25 फीसदी चढ़ चुके हैं। पिछले एक साल में शेयरों में चौंसठ फीसदी की तेजी देखी गई है। वहीं पिछले तीन सालों में इसने अपने निवेशकों को 444 फीसदी का शानदार मुनाफा कराया है। Small cap electronics company TVS electronics के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डिविडेंड के लिए रिकॉर्ड डेट तय कर दिया है। TVS Electronics इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनाने वाली और वारंटी सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली भारत की लीडिंग कंपनी है। इस कंपनी के शेयर ने अपने निवेशकों को पिछले तीन सालों में 444 फीसदी का शानदार रिटर्न दिया है। हालांकि बीते शुक्रवार को TVS Electronics के शेयरों में पाँच फीसदी की गिरावट देखी गई और यह एनएसई पर तीन सौ सड़सठ रुपये के भाव पर बंद हुआ है। TVS Electronics का मार्केट कैप छह सौ पचासी दशमलव आठ सात करोड़ रुपए है। रिकॉर्ड डेट तय। TVS Electronics ने स्टॉक एक्सचेंज फाइलिंग में कहा कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 31 मार्च 2023 को समाप्त वित्तीय वर्ष में प्रत्येक 10 रुपए के फेस वैल्यू के प्रति इक्विटी शेयर पर दो रुपए के फाइनल डिविडेंड की सिफारिश की है। डिविडेंड का भुगतान 5 अगस्त 2023 को होने वाली आगामी एनुअल जनरल मीटिंग में शेयरधारकों की अप्रूवल की तारीख से 30 दिनों के भीतर किया जाएगा। डिविडेंड के लिए रिकॉर्ड डेट के रूप में 29 जुलाई 2023 को तय किया गया। कंपनी का फाइनेंशियल फर्म ने 31 मार्च 2023 को समाप्त होने वाले वित्तीय वर्ष में पचासी दशमलव एक एक करोड़ रुपए की कुल आय दर्ज की है। यह 31 मार्च 2022 को समाप्त वित्तीय वर्ष के अट्ठासी दशमलव आठ छह करोड़ रुपए से चार दशमलव दो दो फीसदी कम है। एफ वाई तेईस की चौथी तिमाही में कंपनी ने एक दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट दर्ज किया, जो क्यू चार एफ वाई बाईस के चार दशमलव चार नौ करोड़ के नेट प्रॉफिट से छियासठ दशमलव तीन सात परसेंट की कम है। कैसा रहा है शेयरों का प्रदर्शन? TVS Electronics ने पिछले छह महीने में अपने निवेशकों को 28 फीसदी का रिटर्न दिया है। इस साल अब तक कंपनी के शेयर 25 फीसदी चढ़ चुके हैं। पिछले एक साल में शेयरों में चौंसठ फीसदी की तेजी देखी गई है। वहीं पिछले तीन सालों में इसने अपने निवेशकों को चार सौ चवालीस फीसदी का शानदार मुनाफा कराया है।